सब्सक्राइब टो और यूट्यूब चानल और प्रेस्ट बेल आइकन टेक्ट लेटेस अपडेट्स बीजेबी बीडाहे की बेटी साक्षी मिस्रा ने रविबार को एक बेटे को जन दिया है साक्षी की पती अजितेस ने एक पत्रकार से बातचित के दोरान उन्होंने बताया की सुबह साड़े दस बजे छाबडिया नर्शिंग होम में बेटे को जन दिया है उन्होंने बताया की बच्चा और जच्चा दोनों स्वस्थ हैं आजितेस अपने फेस्बुक वॉल पर लिखते हैं कि महादेव की असिरवाद और आप सब की दुआउं से साक्षी और मुझे पुत्न रतन की प्राप्ति हुई है आसिरवाद बना रहे बाबा आपको बता दे कि लव मेरिज कर रातो रात देश भर में चर्चा में आने वाली साक्षी और अजितेस की जोड़ी पर जल्द ही फिल्म रिलीज हो सकती है इससे पहले साक्षी मिस्रा ने कहा कि मैं साधी के बाद बेहत खुश हूँ क्योंकि पदी अजितेस बहुत सपोर्ट करते हैं साक्षी के मताबिक उनका यानि कि अजितेस परिवार मेरा ख्याल बहुक्त की तरह रखता है लेकिन अपने परिवार की याद तो आती है क्योंकि जन्म से लेकर अपने मर्जी से साधी से पहले तक का साथ कम नहीं होता है इसलिए आज मैं भाई बिक्की को सबसे ज़्यादा याद करती हूँ बता दे के बीजेपी के बिधायक राजिस मिस्रा की बेटी साक्ष मिस्रा पिछले 3 जुलाई को अपने घर से अचानक चली गई थी इसके बाद उन्होंने परिवार बालों की मर्जी के खिलाप आजितेस से लम मैरिज कर ले थी साधी के एक हफ़ते बाद 10 जुलाई को दोनों ने सोसल मेडिया पर बीडियो जारी कर परिजुनों से अपने जानको खत्रावाताया था अगले दिन यानि की 11 जुलाई को साक्षी ने एक वीडियो जारी कर अपने पीता राजिश मिश्रा भाई बिक्की भरतौल और पीता के करीब राजी उराना से जान को खत्रा बताया था ये दोनों वीडियो सोशल मेडिया पर काफी जादा वाइरल होई थी जिसके बाद इस मामले ने काफी तुल पकड़ लिया है और उसके बाद से लगतार जो है साक्षी अपने परिवार को मिश करती नजर आती है और अपने सोशल मेडिया के माध्यम से अपने भाई और अपन से शायद साक्षी के साथ-साथ अजितेश तो खुश है हैं लेकिन ये जानकारी अगर उनके पिता को मिलती है बीजेपी बिधायक जो है राजी स्मिश्रा को तो शायद उनके भी घर में एक खुशहाली सी नजर आए नियुज रूम से नियुज लाइब की रिपोर्ट